माता भूमी पुत्रों हम प्रुथी व्याहा अर्थाद धर्ती हमारी माता है और हम उनके पुत्र माता और पुत्र के इस रिष्टे का पवित्र सेतू यानी प्राकृतिक क्रिशी प्राकृतिक क्रिशी प्रकृतिया में धर्ती का अमरित जीवामरित आईए हम जानते हैं कि जीवामृत का निर्माण कैसे होता है प्रयोगों से पता चला है कि 10 किलोग्राम गोबर के साथ गव मूत्र, गोड एवं दो दले चीजों का आटा या बेसन आदी मिलाकर यदि उसका प्रयोग किया जाए तो चमतकारिक परिणाम मिलते हैं जिसका नाम रखा गया जीवामृत जीवामृत निर्मान के लिए जरूरी सामगरी देखते हैं 10 किलोग्राम देसी गाए का गोबर, 8 से 10 लीटर देसी गाए का मूत्र, 1.5 से 2 किलोग्राम गोड, 1.5 से 2 किलोग्राम बेसन, 180 लीटर पानी, मुठी भर पेड के नीचे की मिट्टी. आसानी से उपलब्ध इन सामग्री से जीवामरित बनाने की विधी भी इतनी सरल है कि कोई भी किसान इसे अपने आप बना सकता है. इन सामग्री में से गोड, बेसन एवं गोबर को पानी या तो गव मूत्र का उप्योग करके ठीक से मसल कर लिक्विट जैसा बना ले. अब इन सामग्रीयों को एक ड्रम में डाल कर उसे लकडी के एक डंडे से घोलना है. ठीक से घोलने के बाद जीवामरित बनने के लिए दो से तीन दिन तक चाया में रख देना है. प्रति दिन सुभा और शाम घडी की सुई की दिशा में लकडी के डंडे से दो मिनिट तक इसे घोलना है और जीवामरित को बोरे से ढख देना है. ये जीवामरित जब सीचाई के साथ खेत में डाला जाता है तो भूमी में जीवानूओं की संख्या अविश्वस्निय बढ़ जाती है. और भूमी के रासाइनिक वज्जैविक गुणों में बृद्धी होती है. जीवामरित को महीने में दो बार या एक बार उपलब्धता के अनुसार दो सो लीटर प्रती एकड़ के हिसाब से सीचाई के पानी के साथ दीजिए. फलों के पेड़ों के पास दोपहर बारह बजे जो छाया पढ़ती है, उस छाया के पास प्रती पेड़ दो से पाँच लीटर जीवामरित भूमी पर महीने में एक बार या दो बार गोलाकार में डालना है. इससे मिट्टी स्वस्त बनती है और फसल भी उतनी ही बेहतर मिलती है. इससे किसान के मित्र माने जाने वाले केचुओं की संख्या बढ़ती है. प्राकृतिक क्रिशी में गहरी जुताई की भी जरूरत नहीं होती है. इतना ही नहीं, प्राकृतिक रिशी भूमी गत जल को भी बढाती है इस प्रक्रिया से मुख्य फसलों के साथ सयोगी फसलों को भी उगाया जा सकता है गान जीवामरित, जीवामरित का ही सूखा हुआ स्वरूप है जिसे फसल बोने से पहले जमीन में मिलाया जाता है इसे एक बार फिर धूप में सुखा कर तथा डंडे से पीस कर महीन बना दिया जाता है। प्राकृतिक खेती का एक अवश्यक आदान बीजामरित है। मिट्टी को 20 लीटर पानी में मिला कर बीजामरित बनता है। एक रात रखने के बाद इसमें 100 किलोग्राम बीज का संसकार किया जाता है। इसके एक दिन बाद संसकारित बीज बुआई के लिए तयार हो जाता है। आच्छादन प्राकृतिक खेती का एक महत्वपोण नियम है। खेती वाली सारी भूमी को फसल अवशेश से या छोटी अवधी की अंतर फसलों से पूरा ढख दिया जाता है। आच्छादन भूमी में नमी बनाए रखता है। तथा वातावरन से नमी को खीच कर खेती हेतू पानी की खपत को भी अदभुत रूप से घटाता है। जीवानूओं एवं केंचूओं की गती वीधियों को बढ़ाता है, खर पतवार को नियंतरित करता है, तथा अंत में बिघटित होकर जमीन से कार्बन उटसरजन को रोख कर भूमी के जैविक कार्बन क्षमता को बढ़ाता है। इस क्रिशी विधी में वापसा निर्मान भी एक महतवपून प्रक्रिया है, जिसमें भूमी में हवा और नमी का बराबर संतुलन बनाया रखा जाता है। प्राक्रितिक क्रिशी विधी केवल भूमी की उत्पादन क्षमता को ही नहीं बढ़ाती है, बलकि ये कीट एवं बिमारियों के रोख थाम के लिए भी एक प्रभावी विकल्प देती है। फसलों पर कीट पतंगों की रोख थाम के लिए स्थानिय बनस्पती पर आधारित, सस्ता तथा किसान के खेत में ही बनने वाला आदान है अगनी अस्त्र। पाँच किलोग्राम नीम या अन्यस्थानिय पौधा जिसे गाए नहीं खाती के पत्ते, बीस लीटर देसी गाए का मूत्र, पाँच सो ग्राम तंबाकू पाउडर, पाँच सो ग्राम हरी मिर्च, तथा पचास ग्राम लहसून के पेस्ट को मिलाकर धीमी आच में उबाल कर 48 घंटे के लिए रखा जाता है। प्राकृतिक क्रिशी से देश में नई उर्जा का संचार हो रहा है। देश के लाखों किसानों ने इस विधी को स्थापित कर दिया है। गुजरात प्रदेश का डांग जिला तो पूरा ही प्राकृतिक खेती जिला घोशित कर दिया गया है। देश के कई गां आज इस ओर और परिवर्तित हो रहे हैं क्योंकि इससे किसानों के जीवन में उन्नती आ रही है प्राकृतिक खेति के तरीकों को अपनाने से भसल की उपज में बढ़ोत्री हुई है मिट्टी की गुणवत्ता में सुधार हुआ है धर्ती माता सुखी है उसे लगता है कि किसान ने बहतर तरीके से उसका ध्यान रखा है और उसके लिए उसे अच्छा भोजन और अच्छी उपज लोटानी चाहिए।